गुड मॉनिंग दोस्तों मैं रिजित कुमार आप सभी के स्वाद करता हूं नुटेशन पे आज हम पढ़ेंगे 11 दिसमबर से 17 दिसमबर तक के वीकली जो आपके SSC, Banking, Railway, State Exams और UPC के लिए बहुत ही मैद्पूर है इसलिए आपने हमारे चैनल को अविज़ार सब्सक्राइब करा है चैनल सब्सक्राइब करें साथी बैल आकर जरू दोबाएं जिससे कि आपको हमारी वीडियोस की ओडिफिक्शन मिलती रहे और हमारे चैनल को से रहा what is the name of the samarati performed in the temples of Kannadka के मंदरों में की जाने वाली Salaam Aarti का क्या नाम है तो इसका सियासर आपका है option B, Sandhiya Aarti जी हां, सन्धिया आरति कर दिया गया है पहले इसका नाम सलाम सलाम आरति था जो अब बदल के का कर दिए जाएगा, इसका संदhयार्थी कर दिया जाएगा यह आपको दादे ृसकि बारे बन्चानकाई दे दे सलाम आरती है इसका सला मारती है इसका ना मतलख संदhयार्थी कर दियागया है Почему आपको दादे यह सभी ट Beim 적이 plat ट को एंदर है वह उन सभी में कर दिया जाएगा कि टीपू सुल्तान के टाइम से चलती आ रही सलाम आरती को सलाम आरती का नाम बदल के संध्या आरती कर दिया जाए तो इसका अप्रूवल इन्हें कर दिया आपको उतादे इसको जो decision मतलब यह दिया किसने है तो यह दिया था historic आप पढ़ेंगे तो चलू नारायन स्वामी टेंपल जो है जो की आपका मेलकोट के अंदर है उन्हेंनों यह proposal दिया था मंध्या district के जो administration है उनको दिया था उनसे कहा था कि यह आपके जो सलाम आरती ही इसका नाम बदल के संध्या आरती कर दिया जाए तो आपको दादेने संध्या आरती जो होती है वो डेली साम साथ वज़े की जाती है मंद्रों में गनाट कर अंदर चलिए शुरू आगे बढ़ते हैं who has made the record for scoring the fastest double century in ODI cricket means cricket one day cricket में सबसे तेज 12 सतक बनाने वाले record किसने मनाया है तो आपको दाना है कि 12 century किसने मारी सबसे तेज सबसे तेज 12 संचीर मारी है इनने सबसे तेज 12 सतक मारा है लगवड़ एक सो साथ की स्टाइक रेट के साथ चलिए आपको दिखा दें जैसे आप दिखते हैं यहां पर इसान किसने 210 मारे थे 131 वालों पे और एक सो साथ पॉइंट तीन की स्टाइक रेट के साथ और बंगादिस के खलाव यह मारे गए थे इंडिया मैं चो रहा था ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं वेश्व की सबसे मजबूत पासपोर्ट सुची 2022 में भारत का रेंग क्या है तो सी अंसर आपका है ऑप्षिन ऑप्षिन डी 87 जी हाँ 87 इंडिया के रेंग रही है इसे बता दें आपको जो पासपोर्ट इंडेक्स 2022 है इसे आर्टाउन आर्टाउन केपिटल्स द्वार निकाली गी है इसमें यह लोग वल्ड के सबसे स्टॉंगेस पासपोर्ट और वीकेस पासपोर्ट की के लिस्ट चारी करते हैं उसमें जो आपका सबसे स्टॉंगेसम फासपोर्ट है वह इस्टाइम में UK का है ठीक है यूविक के सबसे स्टॉंगAnyship पासपोर्ट है और वहीं आप देखा जातें इंडिया गलेंक है चली है यह ऑगे बढ़ते हैं में फैस्ट्स यास बिकम दि सुष्पितार सुखला जी हाँ सुष्पितार सुखला जी आप जकते हैं ये एक Indian origin महिला है जो America के अंदर जो Federal Reserve Bank है उसकी Vice President बन गई है पहली पहली Indian आट कह सकते हैं कि पहली Indian पहली Indian Vice President बन गई है Colorado Reserve Bank की आपको जान का वाइस प्रेसिएंट एंड चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर जिसे हम CEO कहते है और यह डिसिएंट किसे लिया है तो यह डिसिएंट लिया है बोर्ड ऑफ गवर्नर ऑफ दी फेडरल रिजर्फ सिस्टम ने जो कि एक बॉड़ी है फेडरल रिजर्फ सिस्टम की जो अपॉइंट कर और यह आपका है है नियॉर्क यह से स्टेट के अंदर चलिए आगे बढ़ते हैं विच इंडियन स्टाट अब हैज बीन अवाड़ेड दी अर्थ शॉर्ट अवाड तो इस बहरती स्टाट अवाड ट्वैडिटिटू से समानित किया गया है तो यह असर आपका है ऑप्शि प्रिंज विल्स जिनका नाम है बॉस्टन युनाइटिड श्रेट्स के अंदर और इसके तहट जो इंडियन स्टार्टप है खेती जो की तेलंगना से है इसको वन पॉइंट मिलियन पॉइंज मतला वन पॉइंट टू मिलियन डॉलर रॉपेज दिये गए हैं और इसके सियो और को फाउंडर है जिनका नाम है कौशिक कपा गंटूलू इन्हों ने बताया है कि हमने यह जो जोने खेती स्टार्टप लांच किया है इससे लगबग सौ मिलियन लोकल जो स्मॉल फार्मर स्मॉल फार्मर जिसन के पास ने मतलब करती है उनको मद्द कम लेगी किसले मद्द मिलेगी जो क्लाइमेट चेंज जैसा हमारी फसले ही बरवाद हो रही है और पैदावार पर इस पर अफेक्ट पड़ता है तो हम इसको कम करने के लिए यह तरीका इसको यह प्राइज मिला है ठीक है और खेयती आप बताएं इंडिया के अंदर है यह प्रटक करता है रिस्टोरिंग करता है नेचर को इंडिया में और वहीं दी क्वीन्स लैंड इंडिजिनियस वोमें रेंजर नेटवर्क इस हेल्पिंग राइव मतलब यह जो है आपकी इसे साफ करने के लिए वहीं नट पराल सर्कल सर्कुलर यह सोलुशन करता है वेस्ट जो यूके में वेस्ट हो फैल रहा है उसको कंट्रोल करता है यह वहीं दिप्रजेक्ट 44.01 यह ओमान का सुर्वें में किया रहा है किसलिए जो क्या नाम होती जो कारवन डाक्साइड हो इसे सिग्स में होता है तो इसे गैस को स्टेटिस में चेंज कर देएगा सॉलिड में जिसे की इनवारेमेंट में सीओ-टू ना फैले चली आगे बढ़ते हैं यह आपके हिंदीम पर दे रखा है आप फिन्दी वालों के लिए यह पढ़ सकते हैं ँसमय से चली आगे प्राइम परेज निस्टर बन गए हैं गुजरात के अपको बता दें प्रदान मंतरी नरीन मोंदी और हमारे ग्रह मंतरी अमिश्चा की उपलब्दा मौझूद थे तब इनको यह कैनम सपद दिलाई गेती प्रदान मुख्य मंतरी की और इसमें आपको बता दें इन्होंने सेकेट टाइम मुख्य मंतरी सपद दी थी ठीक है और बता दें इसमें जो भी बीजीपी लगातार 35 35 30 साल से लगातार बीजीपी गुजात में जीती आ रही है इन्होंने 182 सीट में से 156 सीट जीती थी वहीं गुजा कॉंग्रेस ने 17 सीट जीती और आपने 5 सीट जीती थी चलिए आगे बढ़ते हैं अफ्टर हूं इस दी मोपा इंटरनेशनल एरपोर्ट इंगोवा नेम में मोपा अंतराश्य हवाई अड्डे का नाम किसके नाम पर रखा गया है तो समसी अंसर आपका है और आपको दादे मोपा इंटरनेशनल गोवा एरपोर्ट जिसका नाम बदल के आप कर दिया जाएगा चीफ मिनिस्टर मनोहर पारिकर इंटरनेशनल एरपोर्ट गोवा ठीक है और यह मनोहर पारिकर मैंजर से विए आपको बता है कि वह और यह जो एरपोर्ट है प्रदान मंत्री ने इसका स्टोन रखा था ठीक है और यह गोवा के अंदर दूसरा एरपोर्ट है पहला एरपोर्ट है उसका नाम आपका हो गया है और यह इसका फस्ट अर्पोर्ट है और यह वाल आपका सेकिन अर्पोर्ट हो गया गोवा के अंदर अपको दाता है पानजी है इसके चीफ निसर है प्रमूज सावंत है और इसकी गवर्नर है ऐस स्रीधरन पिल्लाई चलिए आगे बढ़ते हैं हुँ हैस बीन सुरोन इन ऐस सुप्रीम कोट जजर्ज रिसेंटली मीस हाली में सर्वच न्यादीश की रूप में किसने सपत ली है तो आपका सेकिन सर आपका है ऑप्शन ऑप्शन डी दिपांकर धत्ता जी हाँ दिपांकर धत्ता आप जटते हैं फोटो हेंका इन्होंने अब भी ये बन गए है Supreme Court के High Court, Supreme Court के Judge ठीक है, इनने ने अपउइंट कर दिया गया है क्या Supreme Court के Judge अपउइंट कर दिया गया है, तो आपको दादें जो दिपांकर दता है, ये former Chief Justice of Bombay High Court के रह चुके हैं, ठीक है, इनको अपना दिया गया है, Judge of Supreme Court, ठीक है, और ये इनको जो कि उन्होंने इस के नामे जो सर्मेनी होती है ना टॉप कोड की कोड के अंदर एक सर्मेनी होती है उसमें ये जाने के नाम उन्हें सपह दिलाई कि अब वो सुप्रीम कोड के जज़ बन गए है चलिया के बढ़ते हैं विच हैस बिकम दी फस्ट स्टेट इन इंडिया टू लांच क्लाइमेट चेंज मिशन मींस जलवाईव परिवरतन मिशन शुरू करने वाला भारत का पहला राज कौन सा बन गया है तो इसमस्य असर आपका है ऑप्शन ऑप्शन बी तमिल नाडू जी हाँ तमिल नाडू पहल जलवाएव परिवरतन शुरू करने सषय करने वाला पहला फार्जमन गया है और यह लॉंच करेगा ब्रीन कि यह असे पहले घ्रीन क्याप कि अलग सकता है कोई से सोरू कौन golden नाम मिशन किया घ्रीव किसलिए climate change के लिए वहीं आगे बढ़ते है a special purpose vehicle जैसे एक और शुरू के अगदा है जैसे तमिल नाडू green climate company TNGCC ने तो जो कि क्या है जो तमिल नाडू का अंदर जो है वो climate action को लागू करे है ठीक है चलिए आगे बढ़ते है which हमालेन medicinal plants have been included in the IUCN red list means IUCN की लाज सुची में हमाले के किस औशदिय पौदे को सामिल किया गया है तो आपका सी अंसर है all of the above मतलब ये उपर वाले सभी इन तीनों को add कर दिया गया है IUCN की red list में आप जिखते हैं ये फोटो है उन तीनों पौदों के हमाले इन पौदों के आप बता दें जो हिमालया पर पाई जाने वाई ये तीन औशदिया है मतलब भी ठीक है ये औशदिया है इनको हमारी इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेश्चन आफ नेचर ना इसने अपनी जिनकी रेड लेस्ट आती है उसके नेट डाल दिया है क्योंकि ये स्पीसीज जो है ना संकर गश्ट मतलब आप समय लिए कि लुप्ध होने कगार पे हैं या पसंग इनकी स्पीसीज को लग लगगा कि खतम होने वाली एंड़िये तो अब ये कौन कौन सी इनके नाम भी आत कर लिएगा आप जैसे एक है मीजु एक का नाम है मीजो मीजो ट्रॉपिस पिलिटा यह किया गया है इसे एक क्रिटिकली एंडेजिन मतलब कमी रूप से संकत ग्रस्त मतलब यह बहुत ज्यादा यह लुप थोने कागार पर है इसलिए दूसरी आपकी है फिटिलोरिया सिरोसा जीसे गया गया है मतलब कमजोर मतलब यह थोड़े इसमा आ गई है कि यह भी धिरे अभी है पाई आती पर कममाउंट पाई जाती इसलिए के नाम है कमजोर इससे में डाला गया वहीं आपका मतलब लुप प्राए तो लगवलव यह खतम होने वाली है लगवलव खतम होने वाली इस के इसको डाला गया है चलिए आगे बढ़ते हैं इन विश्टेट दी परस बरसापरा क्रिकिट स्टेडियम वर इन वर दी फस्ट ओडियाई मैच विल वी प्लेड ऑन जिन्वरी टै असम में जी हां असम में क्रिकिट बनाए गया है आप दिखते हैं यह वर शापरा इस्टेडियम है यह इसमें पहला मैच खिला जाएगा इंडिया और श्री लंका खिला जाएगा पहला मैच खिला जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं का विश्वा शंस्क्रण किस देश में आयोजित किया जाएगा तो उसे स्थे आपका है ऑप्शन डी नेपाल जी हाँ नेपाल के अंदर यह आयोजित किया जाएगा आपको दादें यह जो इस जो आपका जो काटमान्डू इंटरनेशनल मौनटेंड फिल्म फेस्टिवल है इस यह थीम है वो रहेगी सस्टेनवल समिट्स तो आप बस कुछ और यार नहीं है तो आपके में काम यह है कि आप यह रखें कैसी थीम क्या है कि थीम ही आप से पूछी आ सकती है ठी स्पेस्क्राफ मींज किस देश ने अरव निर्मित चंद्र अंत्रिक्षियान का सवलता पूर्वक परशेशन परशेपन किया है तो से अंसर आपका है ऑप्शन ऑप्शन सी यह यह मतलब संयुक्त अरब अमीरात ने सक्सेस्पुली लॉंच किया है अरब बिल्ड लूनर स् इसको इन्होंने लॉंच कर दिया है कहां ठीक है आपको दा दें जो फैलकन स्पेस्टेक्स का फैलकन नाइन रॉकेट है इसने यह लिखे गया है पहली अरव बिल्ड लूनर स्पेस्क्राफ्ट स्पेस के अंदर और यह लॉंच हुआ था केप केना वर्सल स्पेस फोर स्ट की फ्लोरीडा के अंदर है और यह लुणर है इसका नाम भी होता है जो इसका नाम रखा गया है रश deal राशिज रोवर जी हां राशिज रोवर इसे नाम है और इसे बनाए गया है दोवई मोहमद बिन राशिद स्पेस सेंटर जिसे हम कहते हैं MBRSC और यो कि यह इनाटीड अरव एमिरेट्स में पड़ता है और इसे डिलिवर किया गया है हुकुतो आर लेंडर जो कि बनाए गया तो लूनर चांद भीजा गया है तो यह चांद पहुंचेगा अप्रेल दोजार टेश में ठीक चलिए आगे बढ़ते हैं यह हंदी में है आप पड़ सकते हैं और आप पड़ते हैं वेरे इस दी प्रोग्राम प्रोग्राम प्रोग्राइस ऑन दी वन फिफ्टीथ एनिवर वर्थ एनिवर्शी ऑफ श्री अरविंदो मिन्स श्री अरविंदो की एक सुपचासवी जहंती पर कार्यकर्म का आयूजन कहां किया गया है तो सी असर आपका है option option 3 पुंडुचैरी यहां पुंदुचैरी के अंदर आयुज़त किया है 150th worth anniversary आप सकते हैं यह प्रधान मंतरी मोदीजी ने इस इनकी worth anniversary पे एक सिक्का और यह stems जारी करी रही है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं आपको दा दें जैकि मैं बताया आपको बारत अपनी सुत्रदा का 75 वरसकार बना रहा है मतला हम अमरीद मौसर बना रहे हैं अपना यसी दिन के नाम श्री अर्विंदो को इनकी 1500 भी जैनती भी मनाते हैं इनकी जो जैनती है वो 13 December को मनाई जाती है ठीक है आपको दा दें जो श्री अर्विंदो है उनकी जैनती अ पैदा हुए श्री अर्विंदो एक दूरदर्शी व्यक्ति थे जिन्होंने भारत के स्वसंत्रता संग्राम में स्थाय युगदान दिया था और आपको दाने इनके उनको एक पॉलेट भी थे यह तो उन्होंने उनको 36 वॉल्यम में डिवाइड किया है तो उनकी लेक है औ ने का ञाउस मुझा बहारत के पहले संग्रास कर को 27 है युद्यम में में इनका खतलता पूले थे जनेगा stripes पूर्य यादाई नाम की पत्रिका एक नाम की पत्रिका थी ठीक है यह बंदे मातरम नूस्पर किसके द्वारे चलाए गया था यह था श्रीय विंदे द्वारा और यह आर्या पत्रिका है ये यह किसरी चारी किया था यह क्या था 1940 में चार साल मोन योग मतला मोन योग समझे यहां एक सांत रहने के बिल्गुछ आपको बोलेंगे नहीं सांत बैठें तो चार साल तक मोन योग के रहने के बाद उन्होंने आर्या प्रकाशन शुरू के थी इसमें उन्होंने के नाम दी लाइफ और दी लाइफ टिवाइड दी थी सिंथियोसिस ऑफ योग निबंद ऑन दी गीता और इश दी इशा उपनिशद अपने उस आर्या जो आपका क्रम क्रू कार्य के जो पत्ते का थी उसके अंदर लिखके दी गहीं थी चलिए आगे बढ़ते हैं यह आपका इंग्लिश में है पढ़ लीजेगा और आपका है हू सिक्योर दी फर्स्ट पॉजिशन इंडी ग्रिवियेंस रेड्रेसर इंडेक्स इन नम्बर में सिकायत निवार ने इससे सबसे जादा क्यानाम लोगों की सिकायतों का निवारन किया है यह लगाता चौती बार इसे फर्स्ट पॉजिशन मिली है यह मतलब हर मन्त के साब से यह रिपोर्ट जारी करिया आती है और रिपोर्ट पॉब्लिश की जाती है हम एडिस्टेटिटिव रिफॉर्म और पॉब्लिक ग्रेवियंसे डिपार्टमेंट द्वारा जिस हम कहते हैं डिया और पीजी इसके जारा मंतली रिपोर्ट ज्यारी की जाती है कि किसे सबसे ज्यादा अच्छा ज्यादा का निवारन किया है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं वट इस रैंक उफ इंडिया इ अप्षिन और फिफ्ट नेंग रहा है जी इसमें बारत का फिफ्ट नेंग रहा है ठीक है और इसमें जो टॉप करने वाली कंटरी थी यूँ यूए से थी इसमें इसमें टॉप करने वाली कंपनी थी इसमें दोको और पिसली साल इंडिया की रहं की थी मांट रहें कि दोजार एक्टिंग आई कि और टोटल एट कंपनी थी अब हमारी रहेंक बड़की क्ती हो गई विफ्ट हो गई है वहारे देश के अंदर ठीक है और रूरूर तेशोंे करना में जारी किया आती है इस्नाइर की जाल जाता है जो कंपनी फिसे सरकार धोढिंगी सरकार कश्ची या सब आता है उसकी कंपनी को रिंग सेंग чтобreal多 चाहिए उसके सब्सक्राइए t में टॉप किया है तो सेकंड फस्ट नमर पर यह से रहा है यह से जो एपल है जो एपल कंपनी आप गड़ी आप पहनते ही है इसकी सबसे जाब लगाई गई थी वह थी 2.4 ट्रिलियंड डॉलर माइक्रोसॉफ्ट सेकंड नमर पर था 1.8 ट्रियंड और अल्फाबेट जो की ग यूएसे केंदर, ठीक है तो यूएसे तो फस्ट था ही, यूएसे तो फस्ट ही है而 second नमर पर है है चाइना ठीक है, चाइना के total 35 companies है, चाइना केंदर, ठीक है और वहीं third नमर पर है Japan और उसके बाद क्या है UK फूर्थ नमर पर है और利 माइडिया और Canada दोनों क्या है तो इने फिफ्ट फडिशन पे है तो इन्होंने एड और तीन कमपनियस एंड करी है और वहीं के नाम है France और जर्वनिये उसके वाद जगा ली है चलिए आगे बढ़ते हैं विच मेडल हैस मनु भाकर वान इन शूटिंग चेंपियंशिप मीन्स राष्टि निशानेबाजी चेंपियंशिप में मनु भाकर ने कौन सा पदक जीता है तो सी असर आपका है ऑप्शन ऑप्शन सी गोल्ड मेडल जीता है इना आप दिसके दें फोटो यह हमारी ओलंपियन एक पीशा सींग जो तिलंगना से ब्लांग करती उन्हें हराकर जूनियर महिला एयर पिस्टल जीती है और आपको उता दें भुपाल में आयजित हो रही है पिस्टल स्परदा मतलब आपको कि समरें पिस्टल निमेंट का का कॉन सा 65 65 राष्टी निशानिवाज चल रही है काँ पे बोपाल के अंदर चल रही है तो या रखेगा बहुत इंपॉरेंट है उप युवाव का हुआ था इन समय यह सब कडिगरी में पांच कडिगरी के अंदर में जुआ था इन समय अलालग विनर रहे हैं जैसे आप या रखेंगे तो दस मीटर एर पिस्टल में जो की फीमिल में है उसमें दिब्या टी एस इसने इन्होंने गोल्ड मेल जीता है वहीं युवा के अंदर देखा जाए यंग के अंदर देखा तो ताल संगवान जो है इन्होंने गोल्ड मेल जीता है वहीं आप देखेंगे 25 मीटर सेंटर फायर पिस्टल जो की मेल का हुआ था उसमें विजय कुमार ने क्या है गोल्ड मेल जीता है तो याद कर लिएगा अब आ सब्सक्राइब डालोर करके उसे पढ़ सकते हैं चलिया के बढ़ते हैं वेर वाज दी प्रमुक स्वामी महराज सेंटरी सेंटरिनरी सेस्टिवल और्गनाइज मींज प्रमुक स्वामी महराज सताब्दी महसव कायोजन कहां किया गया था तो आपके options हैं तो सियांसर आपक सब्सक्राइब और राश्पति द्रप्ति मुर्मुर्जी दाउन लोग इस फेस्टिवल में और इस फेस्टिवल में बाहर अलग देशों से भी लोग इन्वाइट किया गया था और यह एक महीं नंबा चन्ने वाला फेस्टिवल है जो कि 15 दिसंबर से 15 जनुरी तक चलेग बाकी यहां जान गई दिया रखिया आप बढ़ते हैं चलिया के बढ़ते हैं वो हैस क्लिटेट दी नेश्टनल रिकॉर्ड इन 10 मीटर ब्रेक स्ट्रोक एट एफ आई एने वर्ल्ड स्विमिंग चेंपियंशिप 2022 में 100 मीटर ब्रेक स्ट्रोक में राश्टिया रिकॉर्ड किस ने बनाया है तो सी अंसर आपका है ऑप्षिन ऑप्षिन डी चाहत अरोरा जी हां चाहत अरोरा याप फोड़ सेकते हैं इन्होंने बनाया है नेश्टनल रिकॉर्ड बनाया है पूरे वर्ल्ड स्विमिंग चेंपियंशिप में ठीक है आपको दादें जो इंडिन स्वि ब्रेस्ट्रोक के अंदर है और कहां पे फाइए निफ वर्ल्ड स्विमिंग चेंपियर्शिप 2022 में डेकर्ट में कर रहा है एक तेरा सेकंड ठीन पॉइंटी वय्क्रट वर्ल्ड इकर्सने सेकंड का है असरे पानाया है और फाम क्या है फाने मैं फ्डेरेशन इंटनेशनल सब्सक्राइब को विश्व की सीर से दस पहलों में सामिल किया गया है तो उसका से अंसर आपका है उसको इनवार्मेंट प्रोग्राम के अंदर टॉप 10 इनिस्टिव में के अंदर एड किया गया है तो इसके जो हमारे यह जो अवार्ड है यह वार्ड दिया गया है दिया गया है जी अशुक कुमार जो की डिरेक्टर जनरल है नवामी गंगे प्रजेक्ट के और यह कहां पुगा था यह हुआ था फिफ्ट कॉन्फरेंस ऑफ दी कंवेंशन ऑफ और बायो डाइवर्सिटी इस हम कहते हैं सी बीसी मॉंट्रियल के अंदर हुआ था वहां पर यह अवार्ड दिया गया था किसे नवामी गंगे तो इसे किस ने लिया है तो यह रिसीब किया गया है जी अशुक कुमार द्वारा जो कि इसके डारेक्टर जनरल है या रख एगा ठीक आपको दादें गंगे का नाम 150 initiatives में से चूज किया गया था जो कि 70 देशों से आये थे चलिए और आपको दादें इसमें जो है क्या नाम है यह स्रेट किया आएगा है किसके अंदर United Nation Decade on Ecosystem Restoration फीक है यह पूरी पूरी इनके द्वारा के नाम है सेलेक्ट किया जाते हैं इन सबी को और साथी इनने हेल्प किया जाती है United Nation Environment Program बते UNEP और साथ में United Nation Food and Agriculture Organization FAO के द्वारा इन सब के द्वारा क्या भी इनने कोईडिनेट किया जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं तंदूर रेड ग्राम ब्लॉंग्स टू विश्टेट कॉट जियाई टेग मिनस तंदूर ग्राम किस राज़्य से संबंदित है जिसे जियाई टेग मिला है तो सियांसर आपका है कि यह अब टिलंगानास कि लाइगा चलिए आके बढ़ते हैं विच मिसल मिसाइल हैज बिन टेस्टट वाइडिया से कि जैंट्र बारत हमनु धूस्सट किया हर अगना अभारत यहां हिए इसका अगनी कीक्षन किया है जिसकी टॉटल जो है 5000 क्लिमेटर चैंसा है इंडियाशर आपका їz यूनिट्स बाइ 2031 भारत में 2031 कितने प्रमानु और जास सहिंत्र एकाईयों को चालू करेगा तो सिंसर आपका है ऑप्शन टू ए 20 जी हां 20 निको पाव प्लांट इंडिया इंस्टॉल करेगा भारत के अंदर 211 तक जिसकी जो कैपिसर्टी हो जाएगी 15,000 मेगावाट ठीक यूनिट का एक निक्री पाव प्लाइंड जो की का करा पर गुजरात के इंदर जगह है ठीक है का करा पार एक जगह है गुजरात के अंदर उसे 23 जहांपर यह निक्ली पारण बन रहा है 23 में इसको चालू कर देंगे ठीक है चलिए आप बढ़ते हैं आप जिसके इन फोट पूरा दे सकता है आपको आप सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं आपको आपका है उप्शन सी हाईद्रवास स्ट्राइकर्स टैनिस प्रेमियर लिग टॉनीटू का टाइडल आप लिए एप को उटा देए जो हाईद्रवास स्ट्राइकर्स है इन्होंने जैसे हमारा IPL होता उसी तरह से एक Tennis Premier League भी होता है जो कि चार साल से लगातर किया रहा है और यह चौता संस्क्नेट था ठीक कहां पर होता है यह होता हमारा पूने महराश्ट्रेक अंदर हुआ था ठीक इसमें क्या हुआ है है घ्रावाज स्ट्राइकर्स ने मुंबई लोइन को लॉइन आर्मी को हराके एक 41-32 से हराके यह कहना में प्रीमर लीग जीत ली है और लगातार इन्होंने यह दूसरी बार यह प्रीमर लीग जीती है इसने हाइदावार स्ट्राइकर्स के अंदर है ठीक चलिया के बढ़ते हैं विच एलाइन हैस वान दी सेफटी पर्फॉ प्रुसकार जीता है तो यह तर आपका है ओप्शन ऑप्शन डी स्पाइस जट जीए हां स्पाइस जट ने और जीता है अब जिए यह दिए पर्फॉमेंस डेट मींस दमोस्ट ऐस इसका नाम जो परणाम क्या है सेफटी पर्फॉमर ऑफ दी एर और यह किए किसकी बाकी लोग पर इपास चा सकोँ, जेहें